आपको यकीन नहीं होगा। पानी की कमी के चलते महाराष्ट्र के लातूर ज़िले में टकराव को नियंत्रित करने के लिए धारा 144 लगाई गई थी। इसके अंतर्गत पानी के स्रोतों के निकट लोग समूह में नहीं खड़े हो सकते। क्या आपको मेरी बात समझ में आई? थोड़े समय में वो जगह जहाँ हम मस्ती से खेला करते थे, लड़ाई का मैदान बन जाएँगे, जहाँ शहर के लोग पानी के लिए लड़ाई करेंगे। हम इस तथ्य से कैसे इनकार कर सकते हैं? आने वाले समय में राज्य और देश आपस में लड़ाई नहीं करेंगे। क्या हमारे पूर्वज जानते थे कि हमें पानी को खरीदना भी पड़ेगा? क्या उन्हें यकीन होता? लेकिन आज ये बात सच है। इसी तरह से पानी के लिए विश्व युद्ध की संभावना भी है। पानी की समस्या चक्रवात या भूकंप जैसी प्राकृतिक घटना नहीं है। क्या हम इसके लिए जिम्मेदार हैं? पेड़ों की जड़ें नदियाँ और धाराएँ बनाने के लिए पानी को सहेजती है। अगर हम पेड़ों को काट दें तो बारिश का पानी कहाँ जाएगा? समुद्र में, जहाँ वो किसी काम का नहीं रहेगा। गोदावरी नदी का जल स्रोत सूख चुका है। 40 प्रतिशत कृष्णा नदी उजाड़ हो चुकी है। गंगा नदी कितने समय तक बारहमासी रह पाएगी पता नहीं। कावेरी के बारे में तो आप सब जानते ही हैं। वर्ष उन्नीस सौ नवासी में 22 नदियाँ प्रदूषित थीं, लेकिन आज ये संख्या बढ़कर 302 हो चुकी है। इस सूची में झीलें और तालाब शामिल नहीं हैं। भारत की आज़ादी के समय प्रत्येक नागरिक के लिए 100 लीटर पानी उपलब्ध था, लेकिन आज ये घटकर 30 लीटर हो चुका है। पानी के संसाधनों के बिना तिरासी प्रजातियाँ लुप्त हो चुकी हैं। क्या हम ये कह दें कि हमारे गरीब किसान का चौरासीवां नंबर है? अभी तक दो लाख। मुझे क्या फ़र्क पड़ता है अगर खेती ना रहे तो? क्या बस यही बात है? हमें अपनी बुनियादी जरूरतों के बारे में सोचना होगा। जैसे किसी जमाने में हम टमाटर निर्यात करते थे, लेकिन आज हम चीन, नेपाल और नेदरलैंड से इसका आयात करते हैं। यही हाल गेहूँ और आलू का है। तो कीमतें क्यों नहीं बढ़ेंगी? इसी तरह से पानी के कारण भी नई समस्याएँ पैदा हो रही हैं। अब आपको समझ में आया, पानी की समस्या किसी और की समस्या नहीं है। यूनिसेफ की रिपोर्ट कहती है कि वर्ष 2040 तक 60 करोड़ बच्चों को पीने के पानी की समस्या का सामना करना पड़ेगा। इस स्थिति में उद्योग को अभी के मुकाबले में 30 गुना अधिक पानी की ज़रूरत होगी। इसी तरह से कृषि और बिजली उत्पादन के लिए बहुत सारे पानी की ज़रूरत होगी। हमेशा की तरह अगर हम इन आंकड़ों पर ध्यान नहीं देंगे तो पानी की समस्या हमारी ज़िंदगी को नरक बना देगी। साफ़ शब्दों में आपको कैसा महसूस होगा अगर लोग आपको आपका गाँव छोड़ने को कहें? लोग अपने गाँव को छोड़कर अलग अलग देशों में बस रहे हैं। ईरान, अफ़गानिस्तान, पाकिस्तान और चीन जैसे देशों से लोग प्रवास कर रहे हैं।
गाँव में पानी की कमी के चलते सबसे पहले किसान शहरों की ओर प्रवास कर रहे हैं। समय रहते समाधान नहीं निकाला गया तो बहुत सारी समस्याएँ पैदा हो जाएँगी। आपात स्तर पर शहर जरूरतों को पूरा नहीं कर पाएँगे। हम कहाँ जाएँ? क्या हमारे आँसू सूखी नदियों को भर सकते हैं? अब हम क्या कर सकते हैं? एक ही तरीका है और वह है वृक्षारोपण। बड़ी नदियों के दोनों किनारों पर एक किलोमीटर और छोटी नदियों के किनारों पर आधा किलोमीटर दूर तक पेड़ लगाएँ। ऐसा करने का अधिकार केवल सरकार के पास होता है। आइए साथ मिलकर इस समस्या के बारे में सभी को बताएँ ताकि सरकार इसके लिए कोई कदम उठाए। हमारी नदियाँ जो हमारी जीवन रेखा है, उनको जीर्णोद्धार के साथ आइए अपना भविष्य सुरक्षित करें। मत भूलें, हमारे पूर्वज किसान थे और गीली मिट्टी हमें कितनी पसंद थी। अगर हमने इस समस्या का समाधान नहीं निकाला तो हमें अपनी मातृभूमि से रिफ्यूजियों की तरह जाना पड़ सकता है। हमारे आने वाली पीढ़ी हमें माफ नहीं करेगी। सोचने का समय चला गया। बिना सुरक्षित पीने के पानी के हर 21 सेकंड में एक बच्चा मर रहा है। क्या पानी बहुत तेजी से कम हो रही है? नहीं।
This is a campaign to raise awareness that our.